Hello students, welcome to the session. और कल के लेक्चर में हम पढ़ चुके थे इंट्रोडक्शन ऑफ लाइफ प्रोसेस, और आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन का आज मैं आपको सिर्फ फर्स्ट पार्ट ही पढ़ाऊंगा, जो कि है आपका न्यूट्रिशन इन प्लांट्स। और प्लांट्स कैसे न्यूट्रिशन करते हैं वो तो आप जानते होंगे। तो एक बहुत ही अच्छी स्लाइड मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं एंड स्टार्ट करते हैं कार्यवाही। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। हाँ जी, सुनिए ध्यान से। देखिए न्यूट्रिशन क्या होता है, मैंने आपको बताया था पहले ही। न्यूट्रिशन क्या होता है, न्यूट्रिएंट्स को अपने अंदर लेने की प्रोसेस को, ठीक है ना। न्यूट्रिएंट्स को अपनी बॉडी के अंदर लेने की प्रोसेस को ही क्या बोलेंगे हम, न्यूट्रिशन बोलेंगे। ठीक है, अब ये न्यूट्रिएंट्स देखो, अगर मैं आपको बच्चों वाली किताब से कुछ बात बताऊं, और ये बात मैंने, आप बिलीव नहीं करोगे, फर्स्ट स्टैंडर्ड की एक ई वी एस की बुक है उनकी, वहां से मैंने पढ़ाई, शायद सेकंड हो सकता है, है ना। हाँ, तो न्यूट्रिएंट्स दो तरह के होते हैं, एक होता है मैक्रो न्यूट्रिएंट और एक होता है माइक्रो न्यूट्रिएंट। ठीक है ना। हाँ जी, मैक्रो न्यूट्रिएंट वो होते हैं जिनकी रिक्वायरमेंट बॉडी को बहुत ज्यादा अमाउंट में होती है, और बहुत ज्यादा अमाउंट में हम तीन ही चीजों को खाते हैं, एक तो फैट और प्रोटीन, ठीक है, और कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट। ये तीन चीजें ऐसी हैं जिनको हम ज्यादा अमाउंट में यूज करते हैं, और ये ही है हमारे मैक्रो न्यूट्रिएंट्स। अब माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में क्या क्या आ जाते हैं? माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में आएंगे हमारे विटामिन और मिनरल। ठीक है, विटामिन और मिनरल, जिनको कि हम बहुत कम अमाउंट में लेते हैं। और विटामिन और मिनरल की भूख हमारे शरीर में कब लग रही है ये हमें पता भी नहीं चलेगा। ठीक है ना। तो इसीलिए जब हमें विटामिन और मिनरल की भूख लगती है तो उसको हम बोलते हैं हिडन हंगर। ठीक है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, हिडन हंगर बोलते हैं। क्या कभी तुम्हें लगा कि मम्मी से कभी बोला हो, मम्मी विटामिन ए ए की भूख लग रही है मुझे? आपको भूख लगती है रोटियों की, क्योंकि रोटी में बहुत ज्यादा अमाउंट में क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, फैट होता है, प्रोटीन होता है। ठीक है ना। तो इनकी भूख जो होती है, जो इनकी हंगर होती है, वो हमें विजिबल हो जाती है, इसीलिए उसको हम नॉर्मल हंगर बोल देते हैं। लेकिन ऐसी भूख जो हमें पता ही ना चले कि इसकी भूख हमें लग रही है, बस उसके सिम्टम हमारी बॉडी में दिख रहे होते हैं, तभी हमें पता चलता है, तो उसको हम बोलते हैं हिडन हंगर। जैसे अगर आपको विटामिन ए की भूख लग रही होगी तो डेफिनेटली आपके अंदर एक डिसीज हमें देखने को मिलेगी, उसको हम बोलेंगे रेटिनॉल, रतौंधी, अंधेरे में दिखना बंद। ठीक है, अच्छा जी, तो ये था कुछ बेसिक आइडिया, और छोटी बच्चों की क्लास से मैंने ये बताया है, जिससे कि अगर आपके छोटे बहन भाई आपसे पूछ भी लें तो आप मेरी नाक ना कटाएं वहां पे। ठीक है, अब बात करते हैं न्यूट्रिएंट्स की, सॉरी न्यूट्रिशन की। और न्यूट्रिशन के जो फादर है, जो सबसे पहले नाम है एंटोन लेवोइजर। ठीक है, और ये फादर ऑफ केमिस्ट्री भी हैं, आपको जानकर अति हर्ष होगा। ठीक है, अब आगे चलते हैं। अब मैं बात कर रहा हूँ न्यूट्रिशन के वेरियस टाइप्स की, जैसा कि मैंने कल बताया था आपको कि हम ये पढ़ेंगे, तो स्टार्ट करते हैं। हाँ जी, न्यूट्रिशन दो तरह का होता है।
एक होता है ऑटोट्रॉफिक, एक होता है हेटेरोट्रॉफिक, ठीक है। ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, ऑटो मींस होता है सेल्फ, ऑटो मींस क्या होता है? सेल्फ होता है, खुद से, खुद से मतलब ये न्यूट्री। और ट्रॉफिक, ट्रॉफिक मतलब होता है डिपेंड। अभी आपने मोदी जी का लेक्चर सुना होगा, सेल्फ डिपेंडेंट बने, आत्मनिर्भर बने, मतलब ऑटोट्रॉफिक बने, ये नहीं बोला है तुमसे न्यूट्रिशन के मोड में। आप इनकम को लेकर के ऑटोट्रॉफिक हो जाएं, मतलब खुद से कमाई के जरिए बनाएं, बिजनेस करें, ये उनका कहने का मीनिंग था, जो कि एक अच्छी चीज है। और कुछ नौकरों को जो हमेशा जॉब के पीछे भागने की कोशिश करते हैं, उनको ये बात समझ में नहीं आएगी। फिलहाल ये थी कुछ मोटिवेशनल बात बीच में। फिलहाल मैं अब बात करता हूँ ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता क्या है, ठीक है। तो न्यूट्रिशन के लिए मतलब न्यूट्रिएंट्स को अपनी बॉडी के अंदर डालने के लिए ये किसी और बॉडी पर डिपेंड नहीं करेंगे, तो उसको हम बोलेंगे सेल्फ डिपेंडेंट, ठीक है। तो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कैसा होता है? सेल्फ डिपेंडेंट होता है। और हेटेरो मतलब होता है डिफरेंट, जो कि दूसरे की बॉडी पर डिपेंड करेगा फॉर their nourishment, तो उसको हम बोलेंगे हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। और ये बच्चों वाली बात है, आप इनको पहले से ही जानते होंगे, ठीक है। फिलहाल बात करते हैं ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन के टाइप्स की। तो देखो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन दो तरह का होता है, एक होता है फोटो ऑटोट्रॉफिक। फोटो जहां भी वर्ड आए उसका मतलब होता है लाइट, फोटो मतलब क्या होता है? लाइट, ठीक है, लाइट। तो light is also a form of energy, ठीक है। तो लाइट एनर्जी से केमिकल एनर्जी बनाई जाती है, लाइट एनर्जी क्या बनाई जाती है? केमिकल एनर्जी बनाई जाती है, और इसी प्रोसेस को हम photosynthesis बोलते हैं। तो फोटो ऑटोट्रॉफ्स ऐसे जीव होंगे जो अपने नरिशमेंट के लिए डिपेंड करेंगे एक प्रोसेस के ऊपर, और उस प्रोसेस को हम बोलेंगे फोटोसिंथेसिस। I think आपको ये पता चल गया होगा अब तक। इसके बाद बात करते हैं कीमो ऑटोट्रॉफ्स। कीमो ऑटोट्रॉफ किस पे डिपेंड करते हैं? ये कुछ वेरियस केमिकल्स पे डिपेंड करेंगे और उस वेरियस केमिकल से ही एक केमिकल एनर्जी बना के दे देंगे, ठीक है। तो उनको बोलेंगे कीमो ऑटोट्रॉफ। ये शायद आपके सिलेबस में डिटेल में नहीं है कीमो ऑटोट्रॉफ, बस आप बेसिक आइडिया ले लीजिए कीमो ऑटोट्रॉफ करते क्या हैं। इसके बाद बात करते हैं हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की। खैर उससे पहले आप एक और चीज ध्यान में रखें, जो मैंने यहाँ पे एक बात बताई है, फोटो ऑटोट्रॉफ, देखिए नाम से पता चल रहा है ये लाइट के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है ना, खाना बनाने के लिए। और कीमो ऑटोट्रॉफ डिपेंड कर रहे हैं केमिकल्स पर, ठीक है। ये मैंने बेसिक आइडिया आपको दे दिया है, एग्जाम्पल्स आप फाइंड आउट कर लीजिएगा। इसके बाद बात करते हैं हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की। तो हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन तीन तरह का होता है जो कि आपके सिलेबस में दे रखा है। सबसे पहले आता है होलोजोइक, और फिर आता है सेप्रोफाइटिज्म, ठीक है, और फिर आता है पैरासिटिज्म। देखिए पैरासिटिज्म क्या होता है, पहले मैं इसकी बात करूंगा। पैरासिटिज्म क्या होता है?
मतलब ये पैरासाइटिक न्यूट्रिशन होता है। पैरासाइटिक न्यूट्रिशन कैसा होता है? इसमें कोई एक बॉडी, कोई भी एक बॉडी, मान लो मैंने कोई बॉडी ए ले ली है, ये किसी बॉडी बी के ऊपर डिपेंड करेगी, ये किसी भी बॉडी बी के ऊपर डिपेंड करेगी दो पर्पस के लिए। इसके दो ही पर्पस होंगे, आइदर फूड और शेल्टर। अब फूड क्या है वो तो आप जानते हो, मतलब नरिशमेंट के लिए डिपेंड कर रहा है, और शेल्टर क्या होता है? आवास, रहना, ठीक है ना, या तो वो रहने के लिए भी दूसरे की बॉडी पर डिपेंड कर सकता है। तो ऐसे नरिश ऐसे टाइप के नरिशमेंट जो कि दूसरे की बॉडी के ऊपर डिपेंड होके लिया जाए, उसको हम बोलेंगे पैरासिटिज्म। पैरासाइट्स क्या होते हैं उसकी डेफिनेशन आपको देनी आनी चाहिए। पैरासाइट्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि किसी दूसरे की बॉडी पर डिपेंड करेंगे फॉर फूड एंड शेल्टर, ठीक है। तो यहाँ तक ये बेसिक बातें हैं, बच्चों वाली हैं, और आगे चलते हैं फिर फटाक से। हाँ जी, अब पैरासाइटिक जो नरिशमेंट होता है वो दो तरह का होता है। एक तो होता है एक्टोपैरासाइट, एक्टो मतलब होता है बॉडी के ऊपर, और एक होता है एंडोपैरासाइट। एंडोपैरासाइट मतलब होता है जो बॉडी के अंदर। अब जो पैरासाइट होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक होता है बॉडी के ऊपर, जैसे कि मच्छर आ गया, वो बॉडी के ऊपर बैठ जाता है आकर के, ठीक है ना, अंदर तो नहीं घुसता है मच्छर, किसी के घुसा है <laughs> हाँ जी, तो <laughs> हाँ जी, तो एक्टोपैरासाइट जो है वो बॉडी के ऊपर रहता है और वहीं से अपने नरिशमेंट को लेता है। प्लांट्स का अगर मैं एग्जांपल दूं यहाँ पे तो अमरबेल से एग्जांपल, इसको कसकटा बोलते हैं, साइंटिफिक नेम उसका कसकटा है। तो वो दूसरे प्लांट की बॉडी के ऊपर डिपेंड करते हैं। एक तो सपोर्ट भी लेते हैं वो, क्योंकि उनका स्टेम रिजिड नहीं होता है, और दूसरा वो नरिशमेंट भी लेते हैं, ठीक है। तो एक्टोपैरासाइट के बारे में इतना ज्ञान काफी है। और एंडोपैरासाइट क्या होता है, जो बॉडी के अंदर मिलता है, जैसे कि हमारे बॉडी के इंटेस्टाइन में एक पैरासाइट मिलता है, उसको बोलते हैं एस्कैरिस। एस्कैरिस एस्कैरिस एक पैरासाइट है जो हमारी बॉडी के अंदर मिलता है, इंटेस्टाइन में मिलता है, ठीक है जी। चलो इसके बाद बात करते हैं, मैं होलोजोइक के बारे में बताना चाहूंगा। होलोजोइक से पहले थोड़ा सा जान लेते हैं सेप्रोफाइटिज्म कैसा नरिशमेंट होता है। हमारे धरती पर बहुत सारे जीव मर जाते हैं, जलाते हम इंसान की बॉडी को ही हैं, और कुछ और जीवों की बॉडी को हम जला देते हैं जिनसे हमें ज्यादा लगाव होता है। लेकिन उनका क्या जिनको हम जलाते नहीं हैं, वो अगर ऐसे ही मरे पड़े हैं अर्थ के ऊपर तो एक दिन वो भी मिट्टी में ही मिल जाते हैं। उनको मिट्टी में मिलाने का काम कौन करता है? उनको मिट्टी में मिलाने का काम करता है डीकम्पोजर, ठीक है ना, याद रखना ये बात है ना, टाइम आने में पूछ लूंगा है स्कूल में। हाँ हाँ जी, तो डेफिनेशन कैसे देंगे? ये डेड एंड डिके मटेरियल को डाइजेस्ट करते हैं। और अब देखो डेड एंड डिके मटेरियल होते कैसे, पहले तो ये जान लो डेड और डिके मटेरियल कैसे होते हैं, ऑर्गेनिक होते हैं, कि लिविंग से बना है तो ये ऑर्गेनिक होते हैं। ये ऑर्गेनिक मटेरियल को सिंपल ऑर्गेनिक में कन्वर्ट करेंगे सिंपल ऑर्गेनिक में, और लास्ट में जाके ये इनको इनऑर्गेनिक फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, इनऑर्गेनिक फॉर्म में। और ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक क्या है ये मैंने कल के लेक्चर में बता दिया था, कृपया करके उसको ना पूछें, है ना, हमें खेद होगा। हाँ जी, तो डेड और डिके मटेरियल को जो जो डिकम्पोज करे, मतलब और ज्यादा डाइजेस्ट करे सिंपल ऑर्गेनिक फॉर्म में या फिर इनऑर्गेनिक फॉर्म में, उनको हम क्या बोलते हैं, डिकम्पोजर बोलते हैं। और उन्हीं की मदद से अर्थ पर सफाई बनी हुई है। अगर ये डिकम्पोजर, ये सेप्रोफाइट्स, देखो सेप्रोफाइटिज्म जो शो करते हैं उन जीवों को हम बोलते हैं सेप्रोफाइट्स, ठीक है ना, सेप्रोफाइट्स, सेप्रोफाइट्स बोल दीजिए या फिर आप इनको डिकम्पोजर्स बोल दीजिए, बात एक ही है। और या फिर आप इनको रिड्यूसर बोल दीजिए, बात एक ही है, ठीक है। तो सेप्रोफाइट बोल दो या डिकम्पोजर बोल दो या रिड्यूसर बोल दो, बात एक ही है, ठीक है ना। इनकी वजह से अर्थ पर सफाई बनी हुई है भाई, है ना। हाँ, इसीलिए इनको हम क्या बोलते हैं, इसीलिए इनको हम प्राकृतिक सफाई वाले जीव बोलते हैं। और प्राकृतिक सफाई वाले जीवों को हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, ये भी तो एक दुविधा है। तो मैं पेन सेलेक्ट कर लेता हूँ अलग कलर और फिर देखो लिखता हूँ। हम्म तो उनको हम बोलते हैं नेचुरल स्कैवेंजर, ठीक है ना। क्या बोलेंगे हम, नेचुरल स्कैवेंजर, ठीक है ना, आपको याद रखना है नेचुरल स्कैवेंजर। अच्छा, जब ये इनको डेड एंड डिके को पचाते हैं तो इनको भी एनर्जी मिलती है, नरिशमेंट मिलता है, ठीक है। तो इस तरह के न्यूट्रिशन को हम बोलते हैं सेप्रोफाइटिज्म। अब बात करते हैं होलोजोइक न्यूट्रिशन की, ठीक है। और इसको मैं इरेज कर देता हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। हम्म हम्म अब देखो भाई, अब बात करूं मैं होलोजोइक न्यूट्रिशन की। होलोजोइक में क्या होता है, आपके सामने अगर मैंने बड़ी सी रोटी रख दी है तो ऐसा नहीं है आप इसमें सिर्फ एक ही बाइट खाओगे, आप इसको पूरा ही खा जाओगे। तो जब हम होल बॉडी को ईट कर जाएं, होल बॉडी को ईट कर जाएं, मैं सटकने की बात नहीं कर रहा हूं अजगर की तरह, ठीक है ना, कहीं रोटी को भी सटकने लग जाओ, ये मेरा मतलब नहीं है। मेरा मतलब है कि आपके सामने अगर मैंने कोई भी बॉडी रखी है तो आप उसको पूरा खा जाओगे, तो उसी को हम बोलते हैं होलोजोइक न्यूट्रिशन, ठीक है ना। हाँ जी, चलो इसकी भी मैं तुम्हारे सामने टाइप स्पेस कर देता हूँ। होलोजोइक जो न्यूट्रिशन होता है वो दो तरह तरह का होता है। एक तो होता है हर्बीवोर्स जो होते हैं, ये प्लांट को ईट करते हैं। कार्निवोर्स जो होते हैं वो मीट ईटर्स होते हैं, ठीक है ना। और ओमनीवोर्स दोनों को ही ईट कर सकते हैं। एग्जाम्पल्स आप लोग जानते होंगे। फिलहाल आगे चलते हैं, कुछ और बातें करते हैं। अब मैं बात कर रहा हूं ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की। देखिए, मैं हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कल के लेक्चर में पढ़ाऊंगा, आज के लेक्चर में सिर्फ हम ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कवर करेंगे और बहुत अच्छे से कवर करेंगे, ये मेरा दावा है, ठीक है ना। अब सुने ध्यान से, autotrophic nutrition मेनली हम photosynthesis के लिए बोलते हैं। तो ऐसे जीव जो photosynthesis करते हैं उनको हम बोलते हैं ऑटोट्रॉफ्स। हालांकि मैंने आपको एक और टाइप बताया था ऑटोट्रॉफ्स का, कीमो ऑटोट्रॉफ, लेकिन मैंने ये भी बोला था कि वो आपके सिलेबस में अच्छे से नहीं बता रखा है, आप उसके बारे में सिर्फ डेफिनेशन ही याद कर लो, इतना काफी है। फिलहाल आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग autotrophic nutrition से सीधा मतलब photosynthesis से है, और आपने आपने पढ़ी होगी एक रिएक्शन photosynthesis की, ठीक है ना, photosynthesis की एक रिएक्शन आपने पढ़ी होगी जो कि इस तरह से है, six C O two plus six H two O, after that reaction बनता है C six H twelve O six plus plus six O two, और कुछ नहीं बनता है, ठीक है ना, और कुछ नहीं बनता, कहीं रेस्पिरेशन की तरह यहाँ पे एनर्जी आप निकाल रहे हो। फिलहाल ये रिएक्शन को कराने के लिए कुछ चीजों की जरूरत पड़ती है और उन चीजों को हम बोलते हैं, एक तो सनलाइट की जरूरत पड़ेगी, सनलाइट के लिए मैंने एच न्यू यूज किया है, बताऊंगा क्यों यूज किया है। और एक पिगमेंट की जरूरत पड़ेगी जिसको हम बोलेंगे क्लोरोफिल, उसको हम क्या बोलेंगे, क्लोरोफिल, ठीक है ना। फिलहाल अब देखिए ये सी ओ टू को कहाँ से मिल रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पे इसको सी ओ टू प्लांट्स को इस तरह से मिल रहा है, ठीक है ना, एटमॉस्फेयर से मिल रहा है। और वाटर इसको कहाँ से मिल रहा है, वाटर इसको देखो रूट से मिल रहा है, जैसे कि मैंने ये ड्राइंग में यहाँ दिखाया हुआ है, है ना भाई। और सनलाइट, सनलाइट जो एनर्जी है, लाइट एनर्जी, ये इसको कहाँ से मिल रही है, तो इसको सन से ही मिल रही है अल्टीमेटली, ठीक है ना। और देखो बना के क्या दे रहा है ये, एक तो ग्लूकोज बना करके दे रहा है और ऑक्सीजन बना करके दे रहा है, तो यही है photosynthesis. फिलहाल और चीजें जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो आप सुनिए ध्यान से। हम्म एच न्यू मैंने क्यों यूज किया है, देखिए आप बड़ी क्लास में पढ़ेंगे केमिस्ट्री में, एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट मैं आपको बता देता हूं अभी से ही। एक रिएक्शन है जो कि आप, एक फॉर्मूला जो कि आप पढ़ोगे फ्यूचर में, वो है E is equals to H nu, ठीक है ना। E is equal to H nu क्या होता है भाई, E is equal to H nu, ठीक है ना। तो सुने भाई, यहाँ पे एच का मतलब क्या है और न्यू का मतलब क्या है, ठीक है ना। ये मैंने और क्लासेस में बता रखा है, फिलहाल आप सुने ध्यान से। यहाँ पे ई का मतलब है एनर्जी, ठीक है ना, यहाँ ई का मतलब क्या है, एनर्जी है। और एच का मतलब है यहाँ पे प्लांक्स कांस्टेंट, ठीक है ना, यहाँ एस का मतलब है प्लांक्स कांस्टेंट और न्यू का मतलब है फ्रीक्वेंसी, ठीक है ना, फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी की जगह यहाँ पर आप एक और फॉर्मूला यूज करोगे बड़ी क्लास में, एच सी अपॉन लैम्डा, ठीक है ना। एच का मतलब मैंने आपको बता दिया, सी का मतलब यहाँ पे है स्पीड ऑफ लाइट से, स्पीड ऑफ लाइट, ठीक है, कुछ भी नहीं छोड़ रहा हूं मैं। और लैम्डा का मतलब यहाँ पर है वेवलेंथ ऑफ लाइट, ठीक है ना, वेवलेंथ। अब डिटेल में अगर आपको पढ़ना है तो मैं इसके भी डाउट लेक्चर पोस्ट कर दूंगा, हालांकि ये आता है आपका केमिस्ट्री में, ठीक है ना।
फिलहाल हम आगे चलते हो कि हमें सिलेबस जल्दी से करना है। और autotrophic nutrition से सीधा मतलब मेरा किससे था वो आप जान चुके हो, मेरा सीधा मतलब था photosynthesis से, और उसकी रिएक्शन हम जान चुके हैं, और इसकी रिएक्शन के होने के लिए क्या क्या चीजें हमें चाहिए। तो देखिए ये जो दोनों चीजें मैंने ली हैं, ये दोनों की दोनों ही चीजें होती हैं इनऑर्गेनिक। दोनों की दोनों चीजें क्या हैं, इनऑर्गेनिक। कल मैंने बताया था ऑर्गेनिक का मतलब होता है जहां पे कार्बन के साथ हाइड्रोजन प्रेजेंट होता है, तो यहाँ देख सकते हो कार्बन के साथ हाइड्रोजन प्रेजेंट है, और ये क्या बना दिया इन्होंने, ऑर्गेनिक बना दिया। तो photosynthesis की एक डेफिनेशन आप इस तरह से दे सकते हो कि यहाँ पर इनऑर्गेनिक से ऑर्गेनिक फॉर्म में कन्वर्जन किया जाता है by the using light energy and a pigment chlorophyll. अब ये पिगमेंट कैसे काम करता है, क्या क्या होता है, हम photosynthesis को अब डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं, तो बने रहिएगा इस वीडियो में, ठीक है। ये था बेसिक, अब हम थोड़ा सा डिटेल में जाएंगे, ठीक है जी। अब मैं बात करता हूँ स्टेप्स कौन कौन से photosynthesis के, तो सुनिए ध्यान से, हम photosynthesis के स्टेप्स के बारे में बात करेंगे। हम्म तो सुनो भाई, सबसे पहले होता है यहाँ पे एब्जॉर्प्शन होता है लाइट एनर्जी का क्लोरोफिल के द्वारा। तो क्लोरोफिल क्यों जरूरी है समझ में आ गया। क्लोरोफिल क्या करता है, लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, अपने अंदर एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, अब ये इस लाइट एनर्जी को कन्वर्ट करेगा केमिकल एनर्जी में। किसमें कन्वर्ट करेगा, केमिकल एनर्जी में। कौन कौन सी दो काम होंगे उस दौरान, उस दौरान देखो स्प्लिटिंग ऑफ वाटर भी होगा। स्प्लिटिंग ऑफ वाटर, वाटर जब स्प्लिट होता है तो क्या क्या बनता है, एक तो बनता है हाफ ओ टू और निकलते हैं दो प्रोटॉन, ठीक है ना। H positive को हम प्रोटॉन बोलते हैं। ये किस्सा अगर आपको समझना है तो मैं बता दूंगा, ठीक है ना। चलो अभी बता देता हूँ, फिर आप मेरे को व्हाट्सएप पे पूछोगे फिर मुझे दिक्कत होगी। फिलहाल सुने, यहाँ पे नॉर्मली हाइड्रोजन के न्यूक्लियस के पास कोई भी न्यूट्रॉन नहीं होता है, सिर्फ इसके अंदर एक प्रोटॉन होता है, सिर्फ एक प्रोटॉन, और इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन घूम रहा होता है। जब हम एक इलेक्ट्रॉन निकाल देंगे, मतलब जब मैं हाइड्रोजन से एक इलेक्ट्रॉन निकाल दूंगा, हाइड्रोजन के अंदर से मैं क्या निकाल दूंगा, एक इलेक्ट्रॉन निकाल दूंगा, तो ऑब्वियस सी बात है एक पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब हाइड्रोजन पॉजिटिव के पास है क्या एक्चुअल में, इलेक्ट्रॉन तो रहा नहीं, न्यूट्रॉन इसके पास पहले से नहीं होता है, तो बचा क्या, एक प्रोटॉन ही तो बचा। तो इसीलिए हम बोलते हैं हाइड्रोजन पॉजिटिव को प्रोटॉन बोल देते हैं, ठीक है। ये बात आप याद रखिएगा और ये आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा भी है, ठीक है। हाँ जी, फिलहाल आगे चलते हैं, हम अपने किस्से में आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, यहाँ पे मैंने बताया था सबसे पहला स्टेप क्या था, लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब किया जाता है क्लोरोफिल के द्वारा, और फिर क्या होता है, इस लाइट एनर्जी को कन्वर्ट किया जाता है केमिकल एनर्जी में, और उस दौरान स्प्लिटिंग ऑफ वाटर भी होती है, और स्प्लिटिंग ऑफ वाटर की रिएक्शन क्या थी वो मैंने आपको दिखा दी है। फिलहाल इस रिएक्शन को हम क्या नाम देते हैं, बड़ी क्लास में आप पढ़ोगे, इसको हम बोलते हैं लाइट रिएक्शन। इसको हम क्या बोलते हैं, लाइट रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है ना। इसके बाद एक और रिएक्शन चलती है जिसमें होता है reduction of carbon dioxide. Reduction क्या होता है आपको पता होना चाहिए, और कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन होगा और क्या फॉर्म हो जाएगा, कार्बोहाइड्रेट फॉर्म हो जाएगा। आप खुद देखें, कार्बन है, ओ है, कार्बन है, ऑक्सीजन है, और हमें इससे क्या बनाना है, C six H twelve O six. Obvious सी बात है हाइड्रोजन का एडिशन करना पड़ रहा है कहीं से, तो मैं बस बेसिक आइडिया दे रहा हूँ आपको, ठीक है। एक्चुअल में रिएक्शन ऐसे नहीं होती है, तो आप बस इतना आइडिया लगा लो, कहीं से तो हाइड्रोजन का एडिशन हो रहा है, और हाइड्रोजन के एडिशन की रिएक्शन को क्या बोलते हैं हम, रिडक्शन ही तो बोलते हैं, है ना भाई। हाइड्रोजन के एडिशन क्या बोलते हैं, रिडक्शन ही तो बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसलिए बताया कि कार्बन डाइऑक्साइड का क्या हो रहा है, यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है, और क्या फॉर्म हो रहा है, कार्बोहाइड्रेट्स फॉर्म हो रहे हैं, ठीक है जी। चलिए आगे चलते हैं इसके बाद फटाक से। हम्म तो ये मैंने तीन स्टेप बताए हैं। मैंने इसका नाम जो बताया था क्या बताया था, लाइट रिएक्शन। इस रिएक्शन क्या बोलते हैं हम, लाइट रिएक्शन बोलते हैं। और इस नीचे वाले रिएक्शन को हम बोलते हैं डार्क रिएक्शन। नीचे वाले रिएक्शन क्या बोलेंगे भाई, डार्क रिएक्शन बोलेंगे, ठीक है। अब मैं इसका डायग्रामेटिक व्यू आपको दिखा देता हूँ। देखो एक्चुअल में होता क्या है, सबसे पहले लाइट आती है और लाइट रिएक्शन चलती है, और स्प्लिटिंग ऑफ वाटर से ऑक्सीजन रिलीज होता है, जैसे कि मैंने आपको अभी रिएक्शन दिखाई थी। दोबारा से लिख देता हूँ, कुछ लोगों को तकलीफ हो रही होगी, ठीक है। तो देखो भाई एच टू ओ जब स्प्लिट होता है तो क्या बनता है, हाफ ओ टू बनता है और प्रोटॉन निकलता है। चलो ये भी आप याद रखोगे, इलेक्ट्रॉन भी निकलता है, ठीक है। कितने प्रोटॉन निकले, दो प्रोटॉन निकले, दो, ठीक है, और ये निकल गया। क्लियर है जी? हाँ जी सर। चलो अभी ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है, लाइट रिएक्शन में स्प्लिटिंग ऑफ वाटर हो रही है, ठीक है ना। लाइट रिएक्शन में एक्चुअली होता क्या है, स्प्लिटिंग ऑफ वाटर होती है, ठीक है। उसके बाद एक रिएक्शन चलती है डार्क रिएक्शन, ठीक है भाई, डार्क रिएक्शन चलेगी। तो मतलब कि photosynthesis में दो तरह की रिएक्शन चलती है, ये आपको याद रखनी है। सबसे पहले रिएक्शन कौन चलेगी, लाइट रिएक्शन चलेगी। दूसरी रिएक्शन कौन सी चल रही होगी, डार्क रिएक्शन चल रही होगी। अब देखो भाई, डार्क रिएक्शन के बारे में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट मैं आपको बता देता हूं। डार्क रिएक्शन में एक्स्ट्रा पॉइंट बता रहा हूं, उससे पहले आपको ये जरूर पता होना चाहिए कि डार्क रिएक्शन में होता क्या है। डार्क रिएक्शन में कार्बन डाइऑक्साइड कन्वर्ट होता है कार्बोहाइड्रेट में, ठीक है ना। लाइट रिएक्शन में क्या होता है, स्प्लिटिंग होती है वाटर की, ठीक है, और लाइट एनर्जी को कन्वर्ट किया जाता है केमिकल एनर्जी में। ये चीज मैं आपसे पूछ लूंगा। अब मैं आपसे कभी भी स्कूल में मिलूं तो आपसे अगर पूछूं कि लाइट रिएक्शन क्या काम करता है, तो आपको बता देना है लाइट रिएक्शन में क्या होता है, स्प्लिटिंग ऑफ वाटर होती है और लाइट एनर्जी कन्वर्ट होती है केमिकल एनर्जी में। दूसरा, डार्क रिएक्शन में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड से कार्बोहाइड्रेट बनते हैं। लेकिन डार्क रिएक्शन आपके सिलेबस में डिटेल में नहीं है, ये बहुत बड़ी स्टेप वाली रिएक्शन होती है। आप इलेवेंथ क्लास की बायोलॉजी को उठा के देख लेना, ठीक है। कभी कोई बहन भाई पढ़ता हो घर में तो उसकी बुक को उठा के देख लीजिएगा और आप देख लेंगे वो सब चीजें। फिलहाल डार्क रिएक्शन तीन तरह की होती हैं।
ठीक है, एक होता है सी थ्री, एक होता है सी फोर, एक होता है कैम साइकिल, ठीक है ना। ये डार्क रिएक्शन ही है। जिन प्लांट्स के अंदर सी थ्री साइकिल चलती है उसको हम बोलते हैं कैल्विन साइकिल। ये कैल्विन साइकिल कैसी साइकिल है? सी थ्री साइकिल, ठीक है ना। सी थ्री साइकिल का दूसरा नाम क्या है? Calvin cycle. C four cycle का दूसरा नाम क्या है? हैच एंड स्लैक पाथवे, ठीक है, हैच एंड स्लैक पाथवे, ठीक है। ये आप इलेवेंथ क्लास में पढ़ोगे, ये एक्स्ट्रा है, ठीक है, ठीक है जी। इसके बाद कैम साइकिल क्या होती है? कैम कैम होता है crassulacean acid metabolism, crassulacean acid metabolism, ठीक है जी। ये होते हैं, तीन तरह की होती हैं। फिलहाल मैं आपको कैम साइकिल पढ़ाऊंगा, लेकिन थोड़ा सा आइडिया इसके बारे में दे देता हूं। कुछ लोगों को तकलीफ हो रही होगी कि सर सी थ्री के बारे में कुछ तो बताइए, हम ज्ञान क्या लेके जाएं। हाँ जी, तो देखिए होता क्या है, जो भी लाइट रिएक्शन का प्रोडक्ट होता है, लाइट रिएक्शन का जो भी प्रोडक्ट होगा, उस प्रोडक्ट से उस प्रोडक्ट से एक मिनट, हाँ जी, उस लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट से जो भी पहला कंपाउंड बनेगा, अगर उसमें तीन कार्बन होंगे, ठीक है ना, जो भी पहला रिएक्शन के बाद जो भी पहला कंपाउंड बनेगा उसमें अगर तीन कार्बन होंगे तो उस साइकिल को हम बोलेंगे सी थ्री साइकिल। और जो भी प्रोडक्ट होगा लाइट रिएक्शन का, लाइट रिएक्शन एक रिएक्शन के कुछ ना कुछ तो प्रोडक्ट होते ही हैं, आप जानते होंगे दुनिया भर में तरह तरह की रिएक्शन चलती हैं, और उस रिएक्शन का जो भी प्रोडक्ट होता है, ठीक है ना। अब मैंने यहाँ पे जो बात करी है लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट की बात करी है, तो इस प्रोडक्ट से अगर चार कार्बन वाला कोई कंपाउंड बन रहा है तो उसको मैं बोलूंगा सी फोर साइकिल, ठीक है। बस बेसिक आइडिया दे रहा हूँ, समझ पा रहे हो तो ठीक है, नहीं पचा पा रहे हो तो स्किप कर दो वीडियो को, ठीक है। फिलहाल आगे चलते हैं और देखो यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा बात को। सी थ्री कंपाउंड देखेंगे कैसे, मतलब एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, मतलब तीन कार्बन से बना हुआ कोई कंपाउंड होगा। सी फोर कैसा होगा जिसमें चार चार कार्बन मिलेंगे, एक दो तीन और चार, ठीक है ना, बस खत्म। ज्यादा डिटेल दूंगा तो आप उल्टी कर जाओगे, ठीक है। फिलहाल आगे चलते हैं। अरे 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 एक चीज और बतानी है यहाँ पे, हाँ जी, यहाँ देखिए आप, मैंने एक चीज लिखी है नीचे, these steps need not takes place one after the another। ये एन सी ई आर टी की लाइन है आपकी, ठीक है। ये जो स्टेप है, मतलब कि डार्क रिएक्शन के बाद लाइट, सॉरी लाइट रिएक्शन के बाद डार्क रिएक्शन आएगा, ऐसा कोई सीक्वेंस इमीडिएटली नहीं होता है कि मतलब ये हो गया तो उसके तुरंत बाद ये होना ही चाहिए, तुरंत, तुरंत मतलब अत्यंत तुरंत है, हाँ। मतलब कि अगर यहाँ पे स्प्लिटिंग ऑफ वाटर हो गई है तो उसके बीच में कोई भी टाइम गैप ना हो, बिना टाइम गैप के हमें क्या करानी हो, डार्क रिएक्शन करानी हो, ऐसा कोई भी स्कीम नहीं है, ठीक है ना। क्योंकि कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं, जैसे कि मैंने बताया था कैम प्लांट्स, कैम प्लांट्स ऐसे होते हैं कि पूरी रात भर तो ये स्टोमेटा को खुले रखेंगे जिससे कि सी ओ टू को अपने अंदर ले सकें, ठीक है। और फिर दिन में करेंगे लाइट रिएक्शन, दिन के टाइम में लाइट रिएक्शन कर देंगे और रात के टाइम में अपनी ये रिएक्शन चला लेंगे आराम से।
तो ये चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। ऐसा जरूरी नहीं है कि एक के बाद दूसरी रिएक्शन तुरंत ही होनी है, कोई भी टाइम गैप नहीं छोड़ना, ऐसा कुछ भी नहीं है। टाइम गैप छूटता है, जैसे कि कैम प्लांट्स में छूटता है, ठीक है जी। इसके बाद आगे चलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ cross section of a leaf, कि लीफ का कैसा क्रॉस सेक्शन होता है, मतलब लीफ दिखती कैसे। तो आप देखिए जब आप लीफ को कट करेंगे तो आपको ये सब दिखेगा। एक तो उसकी अपर लेयर जिसको एपिडर्मिस बोलते हैं, उसके नीचे फिर आपको कुछ मीजोफिल सेल दिखेंगे। ये कौन सी सेल है? ये है मीजोफिल सेल, ठीक है ना। ये कौन सेल है? Mesophyll cells, mesophyll cell. और फिर नीचे में है लोअर एपिडर्मिस की सेल हो जाएंगी, और ये है guard cell. Guard cell stomata में देखने को मिलती है, वो मैं दिखाऊंगा अभी आपको थोड़ी देर में, ठीक है जी। फिलहाल यहाँ पर लीफ के अंदर देखो वेस्कुलर बंडल दिख रहे हैं, जाइलम और फ्लोएम। जाइलम फ्लोएम क्या काम करते हैं? बेसिकली वाटर को पहुंचाते हैं, ठीक है ना, लीफ तक। अब लीफ तक वाटर कैसे पहुंचता है रूट से, वो मैंने जो आपको पहले किसी वीडियो में दिखाया, देखो भाई मैं तुम्हें दिखाता हूँ, मैंने तुम्हें दिखाया था, मैंने तुम्हें इस वाली स्लाइड में दिखाया था, इस वाले स्लाइड में मैंने यहाँ पे आपको दिखाया था कि जो वाटर है ये रूट्स एब्जॉर्ब कर रही हैं और फिर ये एब्जॉर्ब होकर कहाँ तक जा रही हैं, लीव्स तक जा रही हैं। अब लीव्स तक पहुंचाता कौन है इसको? लीव्स तक इसको पहुंचाते हैं वेस्कुलर टिश्यू, ठीक है ना, वेस्कुलर टिश्यू। और वेस्कुलर टिश्यूज दो तरह के होते हैं, जाइलम और फ्लोएम, ठीक है ना। और यही बात मैंने करी है यहाँ पे। जाइलम फ्लोएम अगर टुगेदर फॉर्म कर रहे हैं एक बंडल, तो उसको फिर हम बोलते हैं वेस्कुलर बंडल बोलते हैं फिर उसको हम, ठीक है ना, उसको हम वेस्कुलर बंडल बोलते हैं। फिलहाल अब मैं वापस आता हूँ अपनी स्लाइड पर, ठीक है जी, वापस से अपनी स्लाइड पर आते हैं, ठीक है, हाँ जी। तो मैंने मीजोफिल सेल की बात कर रहा था, और गार्ड सेल किसके अंदर मिलती है? स्टोमेटा के अंदर मिलती है। और ये जो वेस्कुलर बंडल है इनका क्या काम है वो भी मैंने आपको बता दिया है। फिलहाल मैं जो आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि आप देख सकते हो इन क्लोरोप्लास्ट के अंदर बहुत तरह के आपको ग्रीन डॉट्स दिख रहे होंगे, दिख रहे हैं बहुत ज्यादा ग्रीन डॉट्स। इन ग्रीन डॉट्स को हम क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। क्लोरोप्लास्ट की स्ट्रक्चर अगर आपको देखनी है तो मैंने क्लास नाइन्थ के अंदर एक प्लेलिस्ट बना रखी है उनकी सेल बायोलॉजी में, साइटोलॉजी में, क्लोरोप्लास्ट नाम से एक वीडियो बना रखी है, आप उसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा क्लोरोप्लास्ट क्या काम करता है। फिलहाल क्लोरोप्लास्ट की स्ट्रक्चर क्या है वो आप वहां से देख लीजिएगा। फिलहाल अब जो ये ग्रीन डॉट्स इस स्ट्रक्चर में दिख रहे हैं ये सभी क्या हैं? ये सभी क्लोरोप्लास्ट है, और इन क्लोरोप्लास्ट के अंदर में ही क्लोरोफिल मिलता है। और अभी मैंने आपको बताया क्लोरोफिल क्या काम करता है। क्लोरोफिल एब्जॉर्ब करता है लाइट एनर्जी को, ठीक है ना। क्लोरोफिल क्या करता है? लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है भाई, है ना। हाँ, तो ये था लीफ की एनाटॉमी, ठीक है। एनाटॉमी क्या होता है वो भी मैंने आपको बताया था, लीफ की इंटरनल स्ट्रक्चर, मतलब लीफ अंदर से दिखता कैसा है, ठीक है। अच्छा, अब कुछ चीजें रहेंगे जो कि मैं आपको बताना चाहूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो वैक्सी क्यूटिकल। ये क्यूटिकल मेम्ब्रेन क्या करती है, यहाँ से वाटर के लॉस को नहीं होने देती है, वाटर के लॉस को नहीं होने देता है क्यूटिकल। वैक्सी लेयर होता है। आप मोम मोम लीजिए, आप मोम मोम की एक कटोरी बनाइए, ठीक है, एक बाउल बनाइए, क्या उस बॉल में से पानी बह जाएगा क्या? मतलब पानी उसमें से निकल जाएगा क्या?
अब कोई डायलॉग बाज ये कह रहा हूं कि सर हम तो उल्टा देंगे बह जाएगा, तो भाई वो बात अलग है, वो अब ज्यादा दिमागदार हो। लेकिन यहाँ मैं बात कर रहा हूं कि क्या इस वैक्स की जो लेयर है इससे पानी आर पार निकल जाएगा? नहीं। तो ये होता है क्यूटिकल का काम, ठीक है ना। अच्छा, फिलहाल एपिडर्मिस क्या काम करता है? एपिडर्मिस एक प्रोटेक्टिव टिश्यू होता है जो कि आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा, लेकिन मैं ये मान के चलता हूं कि बच्चा कुछ पढ़ के तो आते नहीं है, नौवीं का कॉन्सेप्ट इनका हिला हुआ है, इसीलिए मैं उनको ऐसे पढ़ा रहा हूं। और ये एयर स्पेस क्या होते हैं? देखिए बच्चों, यहाँ पे ये है गार्ड सेल, और गार्ड सेल किसके अंदर मिलती है? स्टोमेटा के अंदर मिलती है। अभी हम बात करेंगे स्टोमेटा के ऊपर भी। और स्टोमेटा गैसेस एक्सचेंज कराता है, मतलब गैस को अंदर लेता है और बाहर फेंकता है। तो ये गैस को अंदर तक लाने में जो ऑर्गन हेल्प कर रहा है लीफ का, उसको हम स्टोमेटा बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो एयर है ये आ गई है इस लीफ के अंदर, इन एरिया में, जिस जिस एरिया में अब ये एयर भरी हुई है उसको हम बोलेंगे एयर स्पेस। सब कुछ मैंने बता दिया है, फ्लोएम बंडल बता दिया, क्लोरोप्लास्ट बता दिया, ये बता दिया, ये बता दिया, लोअर एपिडर्मिस है, ये अपर एपिडर्मिस है, मतलब लीफ के अंदर दो तरह की एपिडर्मिस मिलेंगी। क्यूटिकल क्या करता है ये भी मैंने बता दिया है, ठीक है। अब मैं लीफ की स्ट्रक्चर की बात करता हूँ, ये भी मैंने नाइन्थ क्लास में डिस्क्राइब कर रखी है, लेकिन फिर भी सुन लीजिए। देखिए ये है लीफ, ठीक है ना। लीफ में आप इस तरह की स्ट्रक्चर्स आप देखेंगे, ठीक है जी। अब इस स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं लेमाइना। लेमाइना हम लीफ ब्लेड को बोल सकते हैं। और ये है मिड रिब, ठीक है, ये है मिड रिब। ये क्या है जी? ये है वेन्स, ये है वेन्स, ये क्या है? वेन्स है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे था हमारा वेस्कुलर बंडल जहां से कि पानी आता है। मैं कलर वेरी कर देता हूँ, कलर चेंज कर देता हूँ। पानी आता है और पूरी लीफ तक पानी पहुंचता किससे? मिडरिब से। और मिडरिब से देखो यहाँ पे फिर ये वेन्स बनी हुई हैं, और वेन्स से छोटी छोटी वेनलेट्स निकलती हैं जो कि लीफ के कोने कोने तक, एक एक सेल तक क्या पहुंचाती है? वाटर की सप्लाई करते हैं। क्योंकि लीफ की सेल्स के पास क्या होता है? क्लोरोप्लास्ट होता है। और लीफ के अंदर हमें और एक प्रोसेस चलानी है जिसका नाम है photosynthesis. और photosynthesis की प्रोसेस में हमें बहुत जरूरी होता है वाटर का प्रेजेंस। तो वाटर की प्रेजेंस को बरकरार रखने के लिए ये वेन और वेनलेट्स, मिडरिब और ये वेस्कुलर बंडल, ये सब हेल्प करते हैं, ठीक है। आपको ये सब चीजें क्लियर हो जानी चाहिए। इसके बाद बात करते हैं आगे। हाँ जी, अब देखो आगे चलते हैं, ध्यान से सुनिएगा लेक्चर को। मैं मुझे पता है मैं थोड़ा सा ना फास्ट चल रहा हूं, मुझे पता है। आप ना एक काम करिएगा, वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, क्योंकि मुझे चालीस मिनट के अंदर में ही ये फिनिश करना है पूरा ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन प्लांट्स के अंदर कैसे कैसे होता है। तो आप मेरी मजबूरी को समझिए थोड़ा। हम्म और मैंने ये स्लाइड बहुत अच्छे से बहुत मेहनत करके आपके सामने पेश करी है, एक एक डिटेल में आपको बता रहा हूँ। इसके बाद आपको कोई और बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस यहाँ से पढ़ो और नोट्स बनाओ और खुश रहो और खुश रहो और खुश रखो। हम्म हाँ, चलो आगे चलते हैं। हाँ जी, अब देखो बात करता हूँ स्टोमेटा की, जिसकी मैं बात कर रहा था आपसे। स्टोमेटा के अंदर मैंने गार्ड सेल जैसी कुछ बात करी थी। तो देखिए स्टोमेटा का जो रियल डायग्राम है, अगर आप माइक्रोस्कोप के अंदर देखेंगे तो इस तरह का दिखेगा। अगर आप एपिडर्मिस देखोगे, लीफ की लीफ की एपिडर्मिस देखोगे, देखिए अगर फिर भी कुछ लोगों को तकलीफ हो रही है कि सर एपिडर्मिस क्या होता है, तो देखो भाई डर्मा मतलब होता है स्किन और एपी मतलब अपॉन। इस लीफ के ऊपर एक बहुत ही पतली सी लेयर होती है, उसको हम एपिडर्मिस बोलते हैं भाई, ठीक है। और उस एपिडर्मिस को जब आप माइक्रोस्कोप उछाल करके यहाँ से जब आप इसको उछालोगे, उस इस पॉलिथीन जैसी लेयर को जब आप उछालोगे और फिर माइक्रोस्कोप के अंदर जब आप उस लेयर को देखोगे, ठीक है ना, जब आप माइक्रोस्कोप के अंदर उस लेयर को देखोगे, ठीक है, जब आप उसको माइक्रोस्कोप के अंदर देखेंगे तो आपको स्टोमेटा दिखेंगे, ठीक है, इस तरह के स्टोमेटा दिखेंगे जैसे कि यहाँ आप देख पा रहे हो। इसके बाद आगे चलते हैं। फिलहाल स्टोमेटा की अगर मैं बात करूं तो ये है ओपन टाइप का स्टोमेटा और ये है क्लोज टाइप का स्टोमेटा। ये है इसकी गार्ड सेल जो कि आप देख पा रहे हो, ठीक है। और एक इनर वॉल भी होती है इसके अंदर, न्यूक्लियस होते हैं इसके अंदर, ठीक है, सेल है तो न्यूक्लियस भी होगा, और क्लोरोप्लास्ट जो कि ग्रीन डॉट्स के बारे में मैं जिक्र कर रहा था अभी थोड़ी देर पहले, और एक आउटर वॉल भी इसके अंदर देखने को मिल रही है। हम्म अच्छा, ओपन टाइप का स्टोमेटा जब होगा इसका मतलब अब ये गैसेस एक्सचेंज कर रहा होगा। ओपन स्टोमेटा का मतलब है कि ये गैसेस एक्सचेंज कर रहा होगा। क्लोज का मतलब है अब इसमें से गैसेस एक्सचेंज नहीं हो पाएगा, गैस यहां से एक्सचेंज नहीं कर पाएगी। तो ये बेसिक बातें थी, ठीक है जी। चलो आगे चलते हैं। फिलहाल अब देखो कुछ मेन मेन बातें जो मैंने एन सी ई आर टी की लाइन से उठाई हैं टेंथ क्लास की। तो देखिए जो बहुत ज्यादा गैसेस एक्सचेंज होता है, ठीक है, वो स्टोमेटा के थ्रू ही होता है। स्टोमेटा को यहाँ पोर बोला हुआ है, छेद बोला हुआ है, ठीक है। अब गैसेस एक्सचेंज होता किस पर्पस के लिए है? photosynthesis के लिए होता है, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज जो आपको लिख लेनी है, ध्यान रख लेनी है, वो ये है कि जो ये एक्सचेंज है गैसेस का, वो सिर्फ लीफ से ही नहीं, वो स्टेम की सरफेस से भी हो सकता है, रूट से भी हो सकता है, और लीफ से तो होता ही है, ठीक है जी। इसके बाद अब क्योंकि लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर जो है वो भी स्टोमेटा के थ्रू लॉस होता है, और जल ही जीवन है, ये तो आप जानते हो, है ना। मतलब पानी का वेस्टेज प्लांट भी नहीं चाहता है भाई, इसीलिए उसके स्टोमेटा क्या मिलेंगे? क्लोज्ड मिलेंगे।
क्लोज्ड क्यों मिल रहे होंगे? To prevent water loss. क्या बचाना है इसको? वाटर लॉस बचाना है, ठीक है ना, वाटर लॉस बचाना है। अब जब वाटर लॉस की बात आ गई है तो लो फिर कुछ ज्ञानवर्धक बातें। देखिए जी, वाटर लॉस ना दो तरह से होता है, एक तो वेपर फॉर्म में होता है, ठीक है, और एक लिक्विड फॉर्म में होता है। देखिए वेपर फॉर्म को हम गैसियस फॉर्म बोलते हैं और लिक्विड तो आप जानते ही हो, ठीक है। अगर ये लॉस हो रहा है वेपर फॉर्म में तो इस प्रोसेस को हम बोलेंगे, इस प्रोसेस को हम बोलेंगे ट्रांसपीरेशन। इसको क्या बोलेंगे हम? ट्रांसपीरेशन, ठीक है। और अगर ये लॉस हो रहा है लिक्विड फॉर्म में तो उसको हम बोलेंगे ग्यूटेशन, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है। तो क्योंकि इसको ये लॉस बचाना है वाटर का, इसीलिए ये अपने इन पोर्स को, पोर्स मैंने बताया ना किसको बोल रहा है, स्टोमेटा को बोल रहा है, तो इसलिए अपने इन पोर्स को क्लोज कर देता है, ठीक है, जब इसको कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत ना हो, ठीक है ना, और वाटर का लॉस भी बचाना हो, ठीक है। अब मतलब इसको वाटर का लॉस भी बचाना है और कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत भी नहीं है, तो उस दौरान ये क्या करता है, स्टोमेटा को क्लोज रखता है। चलिए अब आगे चलते हैं फटाक से, और एक लास्ट टॉपिक रह गया है जो कि ये था आपका कि न्यूट्रिएंट्स। देखिए अभी तक मैंने बात करी थी कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स प्लांट अपने अंदर ले रहा था, तो कार्बन ले रहा था, हाइड्रोजन ले रहा था, ऑक्सीजन ले रहा था, इन सबसे मिला जुला के उसने एक ऑर्गेनिक कंपाउंड बना दिया C six H twelve O six, ठीक है जी। अब ये इसने बना दिया है ग्लूकोज, मतलब शुगर की फॉर्म में बना दिया, ठीक है, ग्लूकोज बना दिया, ग्लूकोज। देखिए प्लांट जब बहुत ज्यादा अमाउंट में बहुत ज्यादा अमाउंट में ग्लूकोज बना लेता है, ठीक है ना, अब सीधी सी बात है, मान चलो उसने सौ यूनिट क्या बनाया, ग्लूकोज बनाया, एक एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूँ, सौ यूनिट उसने क्या बना दिया, ग्लूकोज बना दिया। इस सौ यूनिट ग्लूकोज में से मान के चलो उसने यूज कर लिया दस यूनिट ग्लूकोज उसने अपने एनर्जी लेने के लिए यूज कर लिया। अगर किसी बच्चे को ये भी नहीं पता है कि सर एनर्जी कैसे लेते हैं ग्लूकोज से, तो सुन लीजिए, दोबारा से बता रहा हूँ, C six H twelve O six की रिएक्शन जब होती है ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन से जब रिएक्शन होगी तो बनेगा six C O two plus six H two O, और उसको फिर मिल रही होगी एनर्जी। तो मैंने ये बताया, मान चलो उसने दस यूनिट जो ग्लूकोज है वो उसने यूज कर लिया अपने किसी काम में, एनर्जी प्रोड्यूस करने में। अच्छा ठीक है जी, इस रिएक्शन को हम रेस्पिरेशन रिएक्शन बोलते हैं। कौन सी रिएक्शन बोलते हैं? Respiration reaction.
इसको हम बोलते हैं रेस्पिरेशन रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो मान लो उसने दस यूनिट किस में यूज कर लिया, रेस्पिरेशन में यूज कर लिया, ठीक है। बनाया किसने, बनाया कितना था उसने, बनाया था उसने हंड्रेड यूनिट, मतलब ये इसकी ग्रॉस अमाउंट हो गई। क्या हो गई, इसकी ग्रॉस अमाउंट हो गई। अब बनाने के बाद जो बचा, आप बताइए कितना बचा, आपको खुद पता होगा कितना बचा। अब ये बचा यहाँ पे नब्बे यूनिट बचा, कितना बचा, नब्बे यूनिट ग्लूकोज बचेगा, सीधी सी बात है। तो मतलब कितना नेट अमाउंट इतना बच गया ना, नेट नेट इतना बच गया। तो इनके लिए एक टर्म है, इसको हम बोलते हैं ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, और इसको हम बोलते हैं रेस्पिरेटरी लॉस, इसको हम बोलते हैं रेस्पिरेटरी लॉस, और इसको हम बोलते हैं नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। तो फॉर्मूला है एक जो आप बड़ी क्लासेस में पढ़ लोगे कि एन पी पी का फॉर्मूला क्या होता है। एन पी पी का फॉर्मूला होता है G P P minus are, या फिर जी पी पी का क्या फॉर्मूला होगा, एन पी पी प्लस are. ये दोनों ही फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए और ये आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा ज्ञान है मेरी तरफ से, ठीक है जी। और टाइम आने में मैं आपसे पूछ लूंगा, ये है ऐसी बात नहीं है। हाँ जी, फिलहाल फिलहाल और बातें करते हैं। हाँ जी, कुछ और बातें हम करने जा रहे हैं यहाँ पे। ये रिएक्शंस आपको याद हो जानी चाहिए। अब देखो, प्लांट्स जरूरी नहीं है सिर्फ कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को ही एनवायरमेंट से लेता है, मतलब इन न्यूट्रिएंट्स को ही लेता है, ऐसा नहीं है। प्लांट इन तीनों के अलावा भी और अलग अलग न्यूट्रिएंट्स को लेता है, वो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इनको याद रखिएगा, ठीक है ना। अब कुछ न्यूट्रिएंट ऐसे हैं जिनको ये ज्यादा अमाउंट में लेता है, उनको हम बोलते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट, ठीक है। कुछ ऐसे होते हैं जिनको ये कम अमाउंट में लेता है, उनको हम बोलते हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट, जो कि मैंने पहले ही बता दिया है। कलर कोडिंग क्यों की हुई है ये आप देख लीजिए यहाँ से, ये alkali earth metal, transition metal है, ये ये है, ठीक है। अच्छा, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ऐसे हैं जिनको ये एटमॉस्फेयर से लेता है। कहां से लेता है? एटमॉस्फेयर से। हाँ, इसको ये जड़ से भी लेता है, हाइड्रोजन को ले सकता है, ठीक है, पानी को, ऑक्सीजन को जड़ से ले सकता है। ये चीजें आपको याद रखनी है। ये सोलह एलिमेंट मैंने यहाँ पे बता रखे हैं, जबकि प्लांट एक सत्रहवां एलिमेंट भी एब्जॉर्ब करता है जिसको हम बोलते हैं निकल, ठीक है, निकल को भी प्लांट एब्जॉर्ब करता है। तो अगर कोई भी आपसे पूछ ले कि बताओ बच्चों कौन कौन से न्यूट्रिएंट हैं जो कि प्लांट लेता है अपने एटमॉस्फेयर से, तो आपको ये सोलह एलिमेंट तो बताने ही हैं, साथ में सत्रहवां भी बता देना है। और आपको ये भी बताना है कि कौन कौन से इनमें से मैक्रोन्यूट्रिएंट हैं और कौन कौन से माइक्रोन्यूट्रिएंट है। तो देखो भाई, ये भी मैक्रोन्यूट्रिएंट है, और ये भी मैक्रोन्यूट्रिएंट है। और माइक्रोन्यूट्रिएंट कौन से ये भी आपको बता देने हैं, ठीक है जी। और बेसिक कौन से न्यूट्रिएंट है वो भी आपको बता देना है। आपसे अगर ये भी पूछे कि photosynthesis के अंदर कौन कौन से न्यूट्रिएंट यूज में आए हैं तो आपको बता देना है कौन कौन से यूज में आए हैं। क्लियर है? ये सब मैंने आपको टोटल नॉलेज दे दी है और मुझे लगता है इसके बाद कुछ बच जाता है autotrophic nutrition में। हाँ मुझे पता है क्या छूट गया है, छूट गया है एक्टिविटीज, और एक्टिविटीज की मैं अलग से एक प्रैक्टिकल वीडियोस बनाऊंगा जिसमें कि आप लाइव देखेंगे कि कैसे कैसे, प्रैक्टिकल मैं नहीं करूंगा, ठीक है, कहीं से मैं सोर्स लूंगा और वो फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे ये प्रैक्टिकल हो रहे हैं, जिससे कि आप इस चीज के एक्चुअल कॉज को जान पाए कि कैसे कैसे वो एक्टिविटीज हो रही हैं। तो मैंने आपकी दो एक्टिविटीज छुड़वा दी हैं अभी के लिए, सिर्फ सिक्स पॉइंट वन और सिक्स पॉइंट टू एक्टिविटीज, ठीक है ना। टाइम आने पे मैं वो एक्टिविटीज आपको बता दूंगा। और ये वाला लेक्चर आज के दिन यहीं ओवर हो चुका है, ठीक है। अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रही है तो भाई साहब मेरे सब्सक्राइबर तो पूरे करा दो, हैं थाउजेंड तो करा दो एटलीस्ट, ठीक है। खत्म करते हैं ये खेल यहीं। तो आपसे मिलेंगे हम कल इसी चैनल पर, ठीक है, खत्म।